भगवान शिफ्ट के 12 जोतिर लिंगों में से एक ओम कारिश और जोतिर लिंग भारत के मध्ध प्रदिश के इंदौर जिले से करीब 70 किलो मीटर की दूरी परिस्थित हिंदूओं की आस्था का एक प्रमुक केंद्र है उपर से देखने पर यहाँ पर नर्मना नदी ओम की आकार में बहती है यही कारण है कि इसे ओम का रिश्वर कहा जाता है मंदिर तक पहुँचने के लिए दो पुलों का निर्मार किया गया है और इस पुल से आप मनमोहक दरश्यों का आनंद उठा सकते हैं प्रति दिन मंदिर के पट बंध होने का समय दो पहर बारा बीस से एक पंद्रा शाम चार से चार पैतालीस और रात्री आज साड़े आट बज़े से नौ बच कर पांच मिनट तक शायान आरती के लिए निर्धारित किया गया शाम होने से पहले आप नर्मना नदी के गौमुग घाट से नाव यात्रा द्वारा मंदिर की परिक्रमा भी कर सकते हैं मद प्रदेश में इस्थित ओम कारेश्वर एक अत्यधि खूपसूर अतेवं पावन धार में के स्थल को जब भी घूमने जाएं नाव यात्रा का अनंद लेना न भूले मिलते हैं आपसे जल्दी एक नई ट्रेवल स्टोरी के साथ ओम कारेश्वर यात्रा से जुड़े किसी भी सवाल को कमेंट बॉक्स के माध्यम से पूछें धन्यवाद कर दो कर दो